टीम इंडिया के ओपनिंग बल्ले बाज रहे शिखर धवन ने शनिवार सुबह अंतराश्ट्रिय क्रिकेट के तीनों फर्माट से सन्यास का एलान कर दिया है उन्होंने सोशल मीडिया पर वीडियो पोस्ट कर इसकी जानकारी दी आपको बता दें कि शिखर धवन ने लिखा मैं अपने करिकेट के सफर के इस अध्याय को समाप्त कर रहा हूं मैं अपने साथ अंगिनत यादे और करतग्यता लेकर जा रहा हूं प्यार और समर्थन के लिए धन्यवात, जैहिंद आपको बता दें कि शिखर पहली बार साल 2010 में आस्ट्रेलिया की टीम के खिलाफ वंडे टीम में शामिल हुए थे साल 2022 में बांगलादेश के खिलाफ उन्होंने आखरी वंडे मुकाबला खेला था तब से उन्हें टीम इंडिया में जगा नहीं मिली थी आपको बता दें कि शिखर धवन ने एक मिनट 17 सकेंड का वीडियो पोस्ट किया इसमें उन्होंने कहा नमस्कार आज मैं एक ऐसे मोड पर खड़ा हूँ जहांसे पीछे देखने पर केवल यादे ही नजर आती है और आगे देखने पर पूरी दुनिया मेरी हमेशा से एक ही मनजिल थी इंडिया के लिए खेलना वो पूरा भी हुआ इसके लिए मैं कई लोगों का शुक्र गुजार हूँ सबसे पहले मेरी फैमिली मेरे बचपन के कोच तारक सिनहा जी मदन शर्मा जी जिनके अंडर मैंने क्रिकेट सीखी टीम इंडिया में खेलने के बाद मुझे आप फैंस का बहुत प्यार मिला लेकिन वो कहते हैं ना कहानी में आगे बढ़ने के लिए पन्ने पलटने जरूरी है बस मैं भी ऐसा ही करने जा रहा हूँ मैं इंटरनाशनल क्रिकेट और घरेलू क्रिकेट से सन्यास ले रहा हूँ आए देखते हैं उनका वीडियो नमस्कार सभी को आज एक ऐसे मोड पर खड़ा हूँ जहां से पीछे देखने पर सिर्फ यादरी निज़र आती है और आगे देखने पर एक पूरी दुनिया मेरी हमेशा से एक की मन्जिल थी इंडिया के लिए खेलना और वो हुआ भी जिस के लिए मैं कई लोगों का शुकर बुजारू सबसे पहले मेरी फैमिली मेरे पच्पन के को तारिक सिनाज जी मदन शर्मा जी जिंकेंडर मैंने क्रिकेट सीखी पिर मेरी टीम जिसके साथ साथ मैं सालों खिला मुझे एक परिवार ओर मिला नाम मिला अब सब का प्यार मिला और कहते हैं ना तानी में आगे बढ़ने के लिए पन्ने पलटना ज़रूरी है तो बस मैं भी ऐसे ही करने जा रहा हूँ और अब जब मैं अपनी क्रिकेट जनरी को अलविदा कह रहा हूँ तो मेरे दिल में एक सकून है कि मैं अपने देश के लिए बहुत खेला और मैं बहुत शुकर गुजारूं byccyd Digi 6ए का जिनोंने मुझे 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 मूका दिया और मेरे सारे फैंस का जिनोंने मुझे इतना प्यार दिया और मैं बस खुछ से यह किहता हूँ कि भाई तो इस बाट से तो कमत हो कि तो अपने देश के लिए फिर नहीं खेलेगा पर इस बात की खुशी अपने पास रख कि तू अपने देश के लिए खेला और ये मेरे लिए सबसे बड़ी बात है मैं खेला ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहें www.punjabkisri.com साथ ही कमेंट सेक्षिन में अपनी राय जरूर दे